हेलो दोस्तों, geet cooking में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं ढाबा स्टाइल में masala soya chaap. Masala soya chaap बहुत ही आसान है, आप आसानी से अपने घर में बना सकते हैं झटपट, और ये खाने में भी बहुत ही मज़ेदार सी लगती है। हमने यहाँ पे एक बर्तन में दो गिलास पानी लिया है और फ्लेम को रखा है लो टू मीडियम। यहाँ पे हमने छः स्टिक ली हैं soya chaap की। ये मार्केट में आसानी से अवेलेबल होती हैं, मिल जाती हैं आसानी से। तो हमने यहाँ पे छः soya chaap की स्टिक ली हैं और इसे हमें गर्म पानी में दस मिनट के लिए बॉईल करना है। ज़्यादा हमें बॉईल नहीं करना है, बस हल्का सा हम दबा के देखेंगे, आराम से हमारी जो स्टिक है ना निकल जाएगी। देख सकते हैं, इसी तरीके से हम सारी स्टिक्स को निकाल देंगे। ये आप देख सकते हैं, हल्का हाँ गर्म में ही हमने यहाँ पे इनको कट कर लिया है, ये आप देख सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, ये soya chaap को कट करने के बाद एक बाउल में हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। बाउल में ट्रांसफ़र करने के बाद हम इसे मैरिनेट करेंगे। मैरिनेट करने के लिए हमने यहाँ पे लिया है दो चम्मच के करीबन दही। दही के साथ हम यहाँ पे लेंगे कश्मीरी लाल मिर्च एक चम्मच के करीबन। हमें दही गाढ़ा लेना है। दही को हमने किसी कपड़े में बांध दिया था और उसको पानी बिल्कुल निकाल दिया था। आधा चम्मच के करीबन हम नमक का इस्तेमाल करेंगे। अच्छे से हम मिक्स करेंगे इसको और आधे घंटे के लिए अच्छे से हमें ढक देना है इसको मैरिनेट करने के लिए, जिससे दही का फ्लेवर है बहुत ही अच्छे से हमारी soya chaap में आ जाएगा और बहुत ही मज़ेदार सी बनेगी ये। जब तक हमारी ये मैरिनेट होती है, हम यहाँ पे लहसुन लेंगे। दो चम्मच के करीबन ऑयल लेना है हमें, लहसुन लेना है आठ से दस कलियाँ, अदरक एक इंच के करीबन लेना है और दो बड़े प्याज हमने यहाँ पे कट कर लिए हैं। और यहाँ पे अच्छे से जब प्याज हमारी पक जाए तो हम यहाँ पे चार टमाटर कट करके ऐड कर देंगे। और फ्लेम को हमें रखना है लो टू मीडियम। अच्छे से जब हमारी सारी चीज़ें अच्छे से पक जाएंगी तो हम इसे ठंडा करके पीस लेंगे। जब तक हम क्या करेंगे, जो हमारी soya chaap है वो अच्छे से मैरिनेट हो चुकी है, उन्हें हम यहाँ पे लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छे से फ्राई करेंगे। हल्का जब ब्राउन हो जाएंगी, आप देख सकते हैं ब्राउन होने पर, हल्का ब्राउन होने पर हम इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर देंगे। हमारे जो soya chaap हैं अच्छे से फ्राई हो जाने चाहिए, तभी हमारी soya chaap बहुत अच्छे से बनती है। हम कुछ मसाले लेंगे। एक बाउल में हमने हरा सूखा धनिया लिया है दो चम्मच के करीबन, धनिया पाउडर एक चम्मच के करीबन हमने मिर्च का इस्तेमाल किया है, तीखा अपने अकॉर्डिंग रखिएगा। soya chaap हमने दो चम्मच के करीबन लिया है masala, soya chaap masala मार्केट में आसानी से अवेलेबल होता है। अमचूर एक चम्मच के करीबन, यह ऑप्शनल है। कश्मीरी लाल मिर्च एक चम्मच के करीबन, और आपको खट्टा खाना पसंद है तो आप अमचूर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग लेना है हमें, जैसा भी आप खाना पसंद करते हैं उसके अकॉर्डिंग आप नमक का इस्तेमाल करें। हल्दी आधा चम्मच के करीबन लेंगे। अच्छे से हम मिक्स करेंगे और इसमें हम आधा कप के करीबन, एक कप के करीबन पानी यहाँ पे ऐड कर देंगे। soya chaap को सॉफ्ट बनाने के लिए हम इसको बॉईल करना बहुत ज़रूरी होता है, तभी हमारी soya chaap बहुत अच्छे बन के तैयार होती है। बॉईल करने के बाद हम अच्छे से उनको फ्राई करेंगे, तभी वो soya chaap बहुत अच्छी बनती है। भुना और जीरा पाउडर एक चम्मच के करीबन लेना है हमें। ये मसाला हमारा तैयार है, हम इसे रख देंगे। अब हम क्या करेंगे, कढ़ाई लेंगे और उसमें हमें लेना है दो चम्मच के करीबन ऑयल। आप घी का इस्तेमाल कर सकते हैं या आप बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हमने यहाँ पे जीरा एक चम्मच ली है, चार लौंग ली हैं हमने यहाँ पे। लाल मिर्च, काली मिर्च सॉरी पाँच ली हैं। काली इलायची एक, हरी इलायची दो, दालचीनी एक। मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग ही आप काम कीजिएगा। हींग एक पिंच के करीबन लेना है। तेज़पत्ता दो लेना है। अच्छे से हम इसे पकने देंगे। उसके बाद हम लहसुन और अदरक का पेस्ट यहाँ पे ऐड कर देंगे एक चम्मच के करीबन। और जो हमने अपना पेस्ट बनाया था लहसुन प्याज वगैरह का, उसको हम यहाँ पे ऐड कर देंगे। लो टू मीडियम फ्लेम रखेंगे। अच्छे से हमें उबाल आने तक पकाएँगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, जो मसाला हमने भिगो के रखा था वो कुछ मसाले हम यहाँ पे ऐड कर देंगे। और जब तक हमें पकाना है, जब तक कि हमारा जो मसाला है तेल छोड़ने ना लगे। गरम मसाला आधा चम्मच के करीबन ऐड करेंगे हम। आप देख सकते हैं अपने अकॉर्डिंग मसाले आप घटाया बढ़ा सकते हैं। आधा चम्मच के करीबन काला नमक का इस्तेमाल करेंगे, इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। और मसा, मसाले में जब हल्का सा तेल छोड़ने लगे तो हम यहाँ पे soya chaap को ऐड कर देंगे। यहाँ पे हम soya chaap को ऐड कर देंगे और आधा या आधा या एक गिलास के करीबन पानी का इस्तेमाल हम करेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग या उस, आपको ग्रेवी, थिक ग्रेवी खानी है तो अपने अकॉर्डिंग आप कम या ज़्यादा पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए हमारा जो मसाला है तेल छोड़ने लगा है, अच्छे से हमारा ये soya chaap तैयार है। अब हम इसे सर्व करेंगे। इसके लिए हमने यहाँ पे एक बाउल में इसको लिया है और इसकी गार्निशिंग की है क्रीम के साथ। फ्रेश क्रीम का इस्तेमाल करेंगे। हरे धनिया के साथ इसकी गार्निशिंग करेंगे। आप नान के साथ, रोटी के साथ, लच्छा पराठे के साथ या फिर आप रूमाली रोटी के साथ इसे सर्व करें, बहुत ही अच्छा लगता है। Thank you.